तो कल हम मेमोरी के बारे में पढ़े थे, तो आज हम पढ़ेंगे क्या, types of memory. The memory is of two types, primary memory and secondary memory. देखो ये मेमोरी का जो चार्ट दिया है यहाँ पे, मेमोरी है, मेमोरी टू टाइप्स के हैं, primary memory, secondary memory. Primary memory में क्या क्या है, रैम और रोम, और सेकेंडरी मेमोरी में है हार्ड डिस्क, पेन ड्राइव, सीडी और डीवीडी। तो देखो primary memory, primary memory is also called main memory of the computer. It stores data और information when the computer is in operation. Primary memory means क्या, ये क्या करता है, हमारा जो डाटा होता है इसको स्टोर करके रखता है। कंप्यूटर जब काम, कंप्यूटर जब हम ऑन करेंगे, जहाँ वो जो काम चलता है वहाँ पे उसी डाटा को उसी वक्त ये सारा डाटा सेव करके रखता है, ठीक है। और इसको हमारा कंप्यूटर का मेन मेमोरी भी कहा जाता है। There are two types of primary memories, they are RAM and ROM. RAM, RAM, RAM का फुल फॉर्म क्या है, random access memory. RAM contains both readable and writable data. RAM में हम रीडेबल डाटा जो कि हम पढ़ सकते हैं वही डाटा भी रख सकते हैं, और राइटेबल जो लिखता है, लिखते हैं वही डाटा भी रख सकते हैं। It stores data temporarily until the computer is in operations. All the stored data would be lost if the computer is turned off. जब कंप्यूटर में हम, हम कोई काम कर रहे होंगे तभी जो डाटा हम लिखते हैं या जो कुछ भी करते हैं वो सारा डाटा स्टोर करके रखता है, और जब कंप्यूटर को बंद कर देंगे तो ये जो सारा डाटा जो नहीं होता क्या, इससे इरेज हो जाता है, ठीक है। ये देखो रैम का पिक्चर भी यहाँ पे हमको दिया है। हम, हम कंप्यूटर काम करते वक्त हमारा जो सारा डाटा होता है यहाँ पे स्टोर होके रहता है। देखो रोम, रोम का फुल फॉर्म क्या है, read only memory. ROM contains only readable data, it stores data permanently. The data in ROM will never be lost. और रोम में हम सिर्फ रीडेबल डाटा रख सकते हैं, और यहाँ पे जो डाटा रहता है ये पूरा परमानेंटली होता है, और यहाँ पे जो कोई भी डाटा हम सेव करके रख दी तो ये कभी भी लॉस्ट नहीं होता, कभी भी गुम नहीं होता, ठीक है। The ROM is sustain by a small long life battery in your computer. और यहाँ इसको चलाने के लिए क्या चाहिए, बहुत छोटा बैटरी चाहिए, ठीक है। रोम का पिक्चर भी यहाँ पे हमको दिया है। देखो secondary memory, secondary memory stores data permanently unless it is erase. Secondary memory में क्या होता है, डाटा, डाटा ये बहुत टाइम तक स्टोर करके रख सकता है, परमानेंटली स्टोर करके रख सकता है जब तक हम इसे इरेज, हम इसे डिलीट ना कर दें। Some secondary storage devices are hard disk, CD, DVD, pen drive and floppy disk. और सेकेंडरी मेमोरी का एग्जाम्पल क्या क्या है, हार्ड डिस्क है, सीडी, डीवीडी, पेन ड्राइव और फ्लॉपी डिस्क को। Hard disk, Hard disk is the main storage device used to store a large amount of information in computers. The stored data will remain in the disk until it is deleted. ये देखो हार्ड डिस्क का पिक्चर दिया है। हार्ड डिस्क किसके अंदर होता है? सीपीयू के अंदर होता है, ठीक है। इसमें हम बहुत सारे डाटा और इन्फॉर्मेशन स्टोर करके रख सकते हैं और इस हम जब तक इसको डिलीट ना करें तो ये डिलीट नहीं होता, ठीक है। सीडी या कॉम्पैक्ट डिस्क। सीडी का फुल फॉर्म क्या है? Compact, compact disk. CD is an optical storage device. It is small and round in shape and can store up to 700 MB of data. It can store text, images, videos and sound. ये देखो सीडी ऐसा वाला आप सब देखे होंगे सीडी। तो ये सीडी में अब ये सीडी एक ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। और यहाँ पे ये, ये इसका साइज कैसा होता है? छोटा होता है और राउंड होता है, जैसे आप पिक्चर पे दिया है यहाँ पे। और ये 700 MB तक डाटा अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है। इसके अंदर हम टेक्स्ट, इमेजेस, वीडियो और साउंड स्टोर करके रख सकते हैं। DVD, digital versatile disc. DVD is an optical storage device. It is small and round in shape and can store large amount of data और इंफॉर्मेशन। ये है डीवीडी। ये क्या कर सकता है? ये भी एक ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है और ये, और ये भी सीडी की तरह राउंड इन शेप है और ये बहुत ज़्यादा अमाउंट तक डाटा भी सेव करके रख सकता है। सीडी में क्या होता है? 700 MB तक, लेकिन डीवीडी में बहुत ज़्यादा डाटा भी स्टोर करके रख सकता है। Pen drive. Pen drive is also called flash drive. It is a small device connected to the USB port of your computer which stores huge amount of data. ये देखो, ये पेन ड्राइव का आप यहाँ पे पिक्चर भी दिया है। पेन ड्राइव को हम क्या बोलते हैं? फ्लैश ड्राइव भी बोल सकते हैं। और ये एक छोटा सा डिवाइस है जो कि हम कैसे इस्तेमाल करेंगे, हमारा जो यूएसबी पोर्ट होता है कंप्यूटर में, वहाँ पे लगाकर इसको हम यूज कर सकते हैं। और ये रिमूवेबल स्टोरेज डिवाइस है, इसको हम कंप्यूटर में लगा, लगा भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं। आप सब लोग ये ऐसा वाला पेन ड्राइव देखे हो कि नहीं? और यहाँ पे huge amount of data store होके रह सकता है, ठीक है। Blu ray disc. Blu-ray disc is a new optical disc format which enables recording, rewriting and playback of high definition video HD as well as stores a large amount of data. Blu-ray disc एक ऑप्टिकल डिस्क फॉर्मेट है, न्यू ऑप्टिकल डिस्क फॉर्मेट है, ठीक है। और ये क्या करता है? रिकॉर्डिंग भी कर सकता है, कर सकता है, rewriting, playback of definition of H D video, जो हाई क्वालिटी का जो वीडियो आजकल नहीं चल रहा है वो भी चला सकता है। और ये लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा, बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ डाटा भी स्टोर करके रख सकता है, ठीक है। ये देखो ब्लू रे का पिक्चर भी हमको यहाँ पे दिया है। The format offers more than 5 times the storage, storage capacity of traditional DVDs and can store data up to 25 GB on a single layer disc. और हमारा जो डीवीडी नहीं होता क्या, ये डीवीडी से 5 टाइम ज़्यादा डाटा स्टोर करके रख सक-, रख सकता है और आप अपने अंदर 25 जीबी तक सिंगल लेयर में स्टोर करके रख सकता है, ठीक है। और 50 GB on a dual layer disc, single layer में 25 जीबी और डुअल लेयर डिस्क में 50 GB. It is rapidly replacing DVDs. और ये हमारा जो डीवीडीज नहीं होता क्या, इसको रिप्लेस कर दिया है। आजकल डीवीडीज नहीं चलते, अब ये ब्लू रे डिस्क चल रहे हैं, ठीक है। Floppy disk. Floppy disk is electromagnetically divided into many Concentric circles known as tracks. These can be accessed randomly and hence are faster. Nowadays floppy disks are not in use. Floppy disk क्या है? Electromagnetic divide, electro electromagnetic device जो कि छोटे छोटे सर्कल्स में डिवाइड हुआ है, छोटे छोटे सर्किल और ट्रैक्स है वहाँ पे, और ये आजकल इतने यूज़ में नहीं हो रही है, पुराने ज़माने में यूज किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे एक आई क्यू साइट दिया है, इसको हम ट्राई करेंगे। What is a printer? How many types of printers are there? Discuss their functions. Printer, printer हम पढ़े थे, प्रिंटर एक कौन सा डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर में हम क्या कर सकते हैं, हमारे जो कंप्यूटर में जो होता है उसको हम पेपर में निकाल सकते हैं और उसको प्रिंट करके रख सकते हैं, ठीक है। और प्रिंटर कितने टाइप्स के होते हैं? थ्री टाइप्स। क्या क्या है? लेजर प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और dot matrix printer. Discuss their functions. Printer का काम क्या क्या है, क्या क्या कर सकते हैं प्रिंटर से हम। मेन काम क्या है, कोई भी चीज़ हो, कोई भी डॉक्यूमेंट हो, उसको हम ऐसे पेपर में निकाल सकते हैं, ठीक है। Discuss the differences between random access memory and read only memory. Random access memory और रीड ओनली मेमोरी में डिफरेंसेस क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी मतलब रैम। रैम में क्या क्या होता है? रैम में हम रीडेबल डाटा और राइटेबल डाटा दोनों स्टोर करके रख सकते हैं, और रोम में ओनली रीडेबल डाटा स्टोर करके रख सकते हैं। रैम में क्या होता है, डाटा कंप्यूटर बंद होने के बाद वो इरेज हो जाता है, लेकिन रोम में डाटा क्या होता है, परमानेंटली स्टोर होके रहता है। तो ये है रैम और रोम का डिफरेंसेस। ठीक, तो यहाँ पे एक क्वेस्ट दिया है। पहला क्वेश्चन क्या है, how does Blu-ray disc differ from CD. ये जो हमारा ब्लूरे डिस्क है ये सीडी से कैसे डिफर करता है? सीडी में क्या होता है, सीडी में हम ओनली 700 एमबी डाटा स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन ब्लूरे डिस्क में क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा डाटा हम स्टोर करके रख सकते हैं। Name any two output devices. Output devices दो ठो क्या क्या हैं, मॉनिटर और printer. How many bits is equal to one byte? कितना है? One byte is equal to eight bits. ये वाला चैप्टर आज ख़त्म हो गया। मैं जो यहाँ पे डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो जो भी हैं मैं आपको ये कॉपी पे लिख के दे रही हूँ, आप सब इसका वर्ड प्रैक्टिस करना, ठीक है।